नमस्ते, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। Rohit Sharma को मुंबई इंडियंस ने कप्तानी से हटा दिया और साथ में यह भी कह दिया कि Rohit Sharma के दिन अब पूरे हो चुके हैं। 36 साल के Rohit Sharma जिन्होंने मुंबई इंडियंस को पांच-पांच आईपीएल ट्रॉफी जिताकर दिया, 2008 से लेकर 2012 तक मुंबई इंडियंस को एक भी ट्रॉफी नसीब नहीं हुई थी। फाइनल में जरूर गए थे लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स ने मुंबई इंडियंस को अच्छी तरीके से धो कर रख दिया था। इसके बाद मुंबई इंडियंस की किस्मत, नीता अंबानी मुकेश अंबानी की किस्मत चमकाने में रोहित गुरुनाथ शर्मा का ही सबसे बड़ा योगदान रहा और आईपीएल की सबसे बेस्ट टीम बनाकर उन्होंने दिया। लेकिन अचानक से कुछ ऐसा होता है कि वर्ल्ड कप के दौरान ही मुंबई इंडियंस ने अप्रोच किया हार्दिक पांड्या को और कहा कि हम तुम्हें वापस टीम में लेना चाहते हैं, हम तुम्हें फ्यूचर की तरफ देखना चाहते हैं। हार्दिक पांड्या जो गुजरात टाइटंस की कप्तानी कर रहे थे, उन्होंने मुंबई इंडियंस के सामने एक शर्त रख दी कि हम आएंगे आपकी टीम में तभी जब आप हमें कप्तान बनाओगे, क्योंकि 16 करोड़ 17 करोड़ तो मुझे गुजरात टाइटंस भी दे रहा है, पैसे की कोई बात नहीं है, लेकिन मुझे एक ओहदा चाहिए, आऊंगा तो कप्तान के तौर पे ही। तो इसी दौरान आकाश अंबानी, नीता अंबानी, मुकेश अंबानी सब कोई भूल गए कि Rohit Sharma ने आखिर दिया क्या उनको। और जैसे ही वर्ल्ड कप खत्म हुआ और उसके बाद ये हार्दिक पांड्या को लेने के लिए जो है कैमरन ग्रीन को छोड़ दिया, 16 करोड़ रुपए के लिए जो है उन्होंने उन्हें छोड़ दिया। वही कैमरन ग्रीन जिन्होंने पिछले सीजन 450 से ज्यादा रन बनाए थे, 150 से उनका ऊपर स्ट्राइक रेट था। यह साजिशें वर्ल्ड कप के दौरान ही रची गई थी, ऐसा खुलासा निकलकर सामने आया है। और सबसे बुरी बात यह है कि Rohit Sharma को बताया भी नहीं गया था, उस खिलाड़ी को नहीं बताया गया जिसकी वजह से मुंबई इंडियंस आज आईपीएल की सबसे बेस्ट टीम बनकर निकली है। Chennai Super Kings, Delhi Capitals, Royal Challengers Bangalore, हर किसी के फैंस जमकर मजे ले रहे हैं और किसी को सिंपैथी भी हो रही है तो वो Rohit Sharma के लिए बस इतना कह रहे हैं कि Rohit Sharma तो ऐसा डिजर्व नहीं करता था। मुकेश अंबानी, नीता अंबानी, आकाश अंबानी की मुंबई इंडियंस टीम से तो ऐसा जरा सा भी उम्मीद की कोई भी नहीं कर रहे थे कि इस तरीके से Rohit Sharma का जो है वो सलूक करेंगे। लेकिन हुआ ही कुछ ऐसा कि उन्होंने Rohit Sharma को टीम से, न सिर्फ टीम से बल्कि कप्तानी से ही निकाल दिया। टीम से निकालना ये तमाशा आप लोग देखेंगे, क्योंकि हो सकता है कि 2 से 3 मैच में अगर Rohit Sharma फ्लॉप हो जाए तो हार्दिक पांड्या Rohit Sharma को बिठा के बोलेंगे कि भैया तुम पानी पिलाओ, तुम्हारा बस इतना ही काम है, अब काम खत्म हो गया है। तो एकदम से मुंबई इंडियंस ने जज्बात बदल दिए हैं, वक्त बदल दिए हैं, पूरी तरह से मुंबई इंडियंस के फैंस का इमोशंस बदल के रख दिया है। आगे क्या होगा इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता किसी को, लेकिन जो कुछ भी हो रहा है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं हो रहा है। इंडिया का वो कप्तान जिन्होंने अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को फाइनल तक पहुंचाया, हर मैच में हम लोगों ने जीता और उसकी फ्रेंचाइजी उनकी होम फ्रेंचाइजी उनके साथ ऐसा सलूक कर रही है, ये सुनकर हर किसी को बुरा लग रहा है। लेकिन ऐसा ही होता है क्रिकेट में, जब तक बल्ला चलता है तब तक ठाठ है और जैसे ही आपके बुरे दिन आते हैं हर कोई आपके खिलाफ खड़े हो जाते हैं। इसी वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। मेरा नाम है अविनाश।